आज मैं आपके लेके आई हूँ एक दम नरम, स्पंजी, सौफ्ट दही वड़े की रेसिपी ऐसी कुछ खास टिप्स बताऊंगी जिससे आप जितनी बार भी दही वड़े बनाएंगे दही वड़े हमेशा ही सौफ्ट, नरम, स्पंजी मुलाइम बनेंगे तो चलिए देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाना है दही वड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले ली है उरद की दाल तो दो कप मैंने उरद की दाल ली है अब इसे हम तीन से चार पानी से अच्छे से दो लेंगे ताकि इसका जो भी डस्ट है वो निकल जाए अब इसे हम 5-6 घंटे के लिए पानी में भीगों के छोड़ देंगे या इसे आप ओवरनाइट भी रख सकते हैं भीगों के तो मैंने यहाँ पे 5-6 घंटे के लिए से भीगों के रखा है अब 5-6 घंटे के बाद हम देखेंगे कि जो दाल है वो अच्छे से फुल गई है जब इसे आप दबाके देखेंगे तो ये आराम से तूट जाएगी तो ये दाल अब हमारी रेडी हो गई है पानी को अब हम अलग कर लेंगे और सिर्फ दाल को हम मिकसर जार में डालेंगे दाल को पीसने के लिए हमें बहुत थोड़ा पानी इस्तमाल करना है तो मैंने यहाँ पे 2-3 चमच पानी एड़ किया है इसमें अगर आपको और पानी की जरूरत हो दाल पीसने के लिए तो आप थोड़ा पानी और एड़ कर सकते हैं मैं आपको खास ट्रिक बताऊंगी जिससे दहीवरे एकदम सॉफ्ट बनेंगे दाल को एकदम फाइन पीस कर तयार करना है बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट बनाना है इसका तभी दहीवरे एकदम सॉफ्ट बनेंगे अब एक बड़े से बोल में इसे हम निकाल लेंगे अब दाल में हम कुछ चीजे एड करेंगे तो मैंने एक इंच अद्रक लिया है से गीस लिया है मैंने पांच से छे हरी मिर्च ली है बैटर में नमक बिल्कुल भी एड नहीं करना है अब दाल को हम फेंट लेंगे एक ही डायरेक्शन में आप इसे बहुत अच्छे से फेंटें तभी दही बड़े एकदम सॉफ्ट नरम बनेंगे अब इसे चेक करने के लिए हम एक बोल में पानी लेंगे और थोरा सा बैटर हम यहाँ पर डाल के देखेंगे कि अगर यह पानी से उपर आ गया तो हमारा बैटर बिल्कुल तयार है अब कढ़ाई में तेल डालेंगे अब तेल गरम हो गया है तो हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे यहाँ पर अब एक बार में जितने वड़े आएं आप इसे कढ़ाई में डाल दें अब जैसे ही वड़ो में हलका सा कलर आ जाएगा वड़ो को हम निकाल लेंगे आप देख सकते हैं कि वड़े कितने अच्छे से फूल गया है अब हम सारे वड़ो को तल के निकाल लेंगे अब इसी तरह से हम सारे वड़ो को तल के निकाल लेंगे अब इन सारे वड़ो को हम पानी में सोक करेंगे तो पानी को मैंने हलका सा गुन गुना कर लिया है इसमें मैंने आधा छोटा चमच हींग डाला है दो छोटी चमच नमक डाला है मिला लेंगे इसी अच्छे से अब हम इसमें वड़े डाल देंगे और यहाँ पे इसे आदे घंटे के लिए पानी में डाल के छोड़ देंगे तो बड़े बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे अब मैंने यहाँ पे दही लिया है आदा केजी के असपस अब इसमें हम एक बड़ा चमच चीनी डाल देंगे और इसे अच्छे से फेट लेंगे अब 30 मिनट हो चुका है यहाँ पे बड़े को फोलते हुए तो अब हम इसे हलके हाथों से दबाते हुए पानी निकाल लेंगे इसका अब वड़ो को हम दही में एड़ करेंगे जब आपको दही वड़े खाने हुए तब ही आप इसमें वड़ो को एड़ करें उसके बाद इसे हम सर्व करेंगे तुरंती दही में डालने के बाद वड़ो को रखना है अब हम इसे प्लेट में सर्व करेंगे तो मैं दिखाती हूँ कि इसे कैसे सर्व करना है अब इसे सर्व करने के लिए हम वरो के उपर दही डालेंगे इसमें इमली की चटनी डालेंगे या इसकी जगह पे आप टमैटो केचप भी डाल सकते हैं तीखी चटनी डालेंगे और इसकी उपर हम थोड़ा सा भूना हुआ जीरा का पाउडर डालेंगे आप चाहें तो चाट मसाला भी डाल सकते हैं इसमें आप देख सकते हैं कि दही बड़े कितने सौफ्ट बने हैं अगर रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें